आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा के बारे में। वज्रयान वो शाखा है जो buddha के धम्म के बिल्कुल विपरीत है। जहां पर buddha पाखंडवाद को नकारते हैं, वहीं पर वज्रयान पाखंडवाद को स्वीकार करता है। हवन से लेकर तंत्र मंत्र तक का प्रयोग वज्रयान शाखा में किया जाता है। वज्रयान शाखा के देवी देवता आज के हिंदू देवी देवताओं से बिल्कुल मेल खाते हैं। वज्रयान शाखा के कुछ देवी देवताओं का जिक्र मैं इस वीडियो में करने वाला हूं, जहां से आप हिंदू देवी देवताओं के बारे में भी जान सकते हैं। और ये वीडियो किसी भी धर्म को नीचा दिखाने के लिए नहीं बनाया गया है, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ जानकारी देने के लिए बनाया गया है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस वीडियो में जो जानकारी मैं आपको देने वाला हूं वो जानकारी मैंने कहां से ली है। तो वो जानकारी मैंने ली है कुछ ऐतिहासिक ग्रंथों से, उनके बारे में मैं आपको थोड़ा जानकारी दे देता हूं। नंबर एक, सुखावती व्यूह सूत्र। ये महायान का एक ग्रंथ है, लेकिन इसमें वज्रयान के बारे में भी चर्चा की गई है, तो इससे मैंने कुछ जानकारी ली है। नंबर दो, बुद्धिज्म वज्रयाना तंत्रा, इससे भी मैंने कुछ जानकारी ली है। नंबर तीन, हिस्ट्री ऑफ इंडियन बुद्धिज्म, इससे भी बहुत सारी जानकारी मिलती है वज्रयान के बारे में। नंबर चार, बुद्धिज्म वज्रयाना मेडिटेशन, इससे वज्रयान के जो देवी देवता हैं उनके बारे में जानकारी मिलती है। नंबर पांच पे है मंजूश्री मूलकल्प, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। वज्रयान को अगर आपको जानना है तो मंजूश्री मूलकल्प से आप बहुत कुछ जान सकते हो। हालांकि पूरी तरह से नहीं जान सकते, लेकिन बहुत कुछ जान सकते हो। तो इस वीडियो में आपको मैं जो जानकारी देने वाला हूं वो मैंने इन्हीं पांचों ग्रंथों से ली है। आइए आगे बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वज्रयान के परिचय पर, क्योंकि परिचय की बात करना बहुत जरूरी है। वज्रयान बौद्ध धर्म की एक तांत्रिक शाखा है, जिसे तंत्रयान, मंत्रयान, तांत्रिक बौद्ध धर्म आदि के नाम से भी जाना जाता है। इसके कई और नाम हैं, लेकिन जो नाम बहुत प्रसिद्ध हैं मैं उन्हीं नामों की यहाँ पर चर्चा कर रहा हूँ। वज्रयान का प्रभाव भारत के अलावा Tibbat में भी रहा है और आज भी Tibbat वज्रयान का सबसे प्रसिद्ध और प्रमुख केंद्र माना जाता है। वज्रयान शाखा में buddha, बोधिसत्व, देवी देवताओं, यहाँ पर देवी देवताओं से मतलब है जो अरहत प्राप्त श्रमण है, उनको देवी देवता यहाँ पे कहा गया है। ये बात आपको समझनी है। उनके लिए मंत्रों, धारणियों, धारणियों का मतलब है प्राचीन बौद्ध मंत्रों का एक स्वरूप है, उसको कहा जाता है, और मंडलों यानी प्रकारों का प्रयोग किया जाता है। तो इतना आपको यहाँ पे समझना है।
अब यहाँ पे कुछ प्रमुख तथ्य हैं वज्रयान से संबंधित, उन पे बात करते हैं। बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का जो उदय है वो पांचवी छठी शताब्दी के आसपास हुआ था, जिसका प्रभाव धीरे-धीरे भारत के अलावा अन्य देशों में भी फैल गया था। यहाँ पर थोड़ी सी मैं बात करना चाहता हूँ, किसी भी धर्म का जो प्रभाव है एकदम से नहीं फैलता है, धीरे-धीरे फैलता है। तो वज्रयान के उदय के संबंध में जो इतिहासकारों के मत हैं, कुछ इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि छठी शताब्दी से हुआ है, कुछ इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि सातवीं शताब्दी से हुआ है, कुछ इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि चौथी शताब्दी से हुआ है, कुछ इतिहासकारों ने तो पहली शताब्दी से माना है इसको, लेकिन मैं मान के चल रहा हूं पांचवी छठवीं शताब्दी से। तो इसके उदय के संबंध में इतिहासकार एकमत नहीं है, इतिहासकारों की अलग-अलग राय है। वज्रयान शाखा में वज्र यानी कि हथियार को एक अलौकिक तत्व के रूप में स्वीकार किया गया है। तो यहाँ पर जिस वज्र की चर्चा की जा रही है, आपने इंद्रदेव के हाथ में एक हथियार देखा होगा, उसका नाम भी वज्र है। उसी वज्र की यहाँ पर चर्चा की जा रही है, ये आपको ध्यान रखना है। बौद्ध धर्म में भी इंद्र और ब्रह्मा का बहुत जगह पर जिक्र किया गया है। तो यहाँ पर आप ये नहीं सोचना कि बौद्ध धर्म में इंद्र कहाँ से आ गए। जब आप बौद्ध धर्म के ग्रंथ पढ़ोगे तो आपको सब कुछ मालूम हो जाएगा। और जिन लोगों ने बौद्ध धर्म के ग्रंथ नहीं पढ़े हैं उनके दिमाग में ऐसे विचार आते हैं। वज्रयान शाखा का उदय पूर्वोत्तर भारत में हुआ था, जिसके शिक्षा के प्रमुख केंद्र नालंदा विश्वविद्यालय जो आधुनिक बिहार में है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये भी बिहार में ही था, सोमपुरी विश्वविद्यालय ये आधुनिक बांग्लादेश में है। ये प्रमुख शिक्षा के केंद्र माने जाते थे। इन सभी विश्वविद्यालयों में धर्म की शिक्षा दी जाती थी, तंत्र मंत्र की शिक्षा दी जाती थी, चिकित्सा की शिक्षा दी जाती थी, तर्क की शिक्षा दी जाती थी, हर प्रकार की शिक्षा दी जाती थी। इन सभी विश्वविद्यालयों में देश विदेश से छात्र शिक्षा प्राप्त करने के लिए आते थे। इसी कारण वज्रयान शाखा का विकास बहुत जल्द हुआ और ये बात बिल्कुल सही है। नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, सोमपुरी विश्वविद्यालय, उदंतपुरी विश्वविद्यालय ये बौद्ध धर्म के प्रसिद्ध विश्वविद्यालय थे। तक्षशिला विश्वविद्यालय भी। इन सारे विश्वविद्यालय पे मैं आगे वीडियो बनाऊंगा, तब मैं विस्तार से आपको जानकारी दूंगा। इन सभी विश्वविद्यालयों में देश विदेश से छात्र पढ़ने आते थे, यहाँ पे शिक्षा प्राप्त करते थे। यहाँ से वो बौद्ध धर्म की पांडुलिपियां ले जाते थे अपने देशों में, और इस तरह से बौद्ध धर्म भारत से बाहर गया और बौद्ध धर्म के पीछे पीछे ही वज्रयान शाखा भी वहां तक पहुंच गई। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं कि बौद्ध धर्म में आज हम चार भाग देखते हैं, वैसे तो बहुत हैं लेकिन हम मुख्य रूप से चार देखते हैं। हीयान, जिसे हीनयान भी कहा जाता है, महायान, वज्रयान और नवयान। यहाँ पर मैं वज्रयान की बात कर रहा हूँ। महायान एक बहुत बड़ी शाखा है, उसके अनेक ग्रंथ हैं, हीयान में भी अनेक ग्रंथ हैं। अब यहाँ पर मैं नवयान के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ। नवयान उसको कहते हैं जिसमें बाबा साहब अंबेडकर की चर्चा की जाती है और ऐसा बताया जाता है कि उनके ही द्वारा ये नवयान शुरू किया गया है। तो ये बौद्ध धर्म की नई शाखा है। आधुनिक समय में वज्रयान का प्रभाव भारत के अलावा नेपाल, Tibbat, भूटान, पूर्वी एशिया और मंगोलिया में देखने को मिलता है। इन सब के बारे में आप लोगों ने जरूर सुना होगा और कुछ ना कुछ पढ़ा भी होगा। मंगोलियन शासक चंगेज खान वज्रयान या तंत्रयान, मंगोलियन भाषा में तेंगी धर्म या तेंगरी धर्म, दोनों शब्दों का उल्लेख किया जाता है, यहाँ पे आप इस चीज को ध्यान रखना, का अनुयायी था। चंगेज खान के साथ जो शमन रहते थे उन्होंने पहले ही संकेत दे दिए थे कि भारत पर आक्रमण करने से विपत्ति का सामना करना पड़ सकता है। इसी कारण चंगेज खान ने भारत पे आक्रमण नहीं किया था। अगर वो भारत पे उस समय आक्रमण करता तो उस समय यहाँ पे जो सत्ता चल रही थी दिल्ली सल्तनत की, वो पूरी तरह से भस्म हो जाती। हम सब इतिहास में क्या पढ़ते हैं कि चंगेज खान कौन से धर्म को मानता था? तेंगरी धर्म को मानता था या तेंगी धर्म को मानता था। ये मंगोलियन भाषा का शब्द है, लेकिन तेंगी या कहें तंत्रयान एक ही है, अलग-अलग नहीं है। आप मंगोलिया का इतिहास पहले पढ़िए, आपको पता चलेगा अच्छे से। लेकिन जो मूल बौद्ध धर्म है, चंगेज खान उसका अनुयायी नहीं था। हालांकि तंत्रयान वाले और वज्रयान वाले भी buddha का सम्मान करते हैं, लेकिन buddha का जो धम्म है वो एक अलग है, वहां सब ये तंत्र मंत्र का कोई महत्व नहीं है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो चंगेज खान था वो तंत्रयान का है या तेंगी धर्म का है, उसका अनुयायी था और buddha की ही वजह से उसने भारत पे आक्रमण नहीं किया था। चंगेज खान को दुनिया का सबसे खतरनाक खूंखार शासक माना जाता है, जिसने शहर के शहर जला के राख कर दिए थे। खास तौर से आज जिन इलाकों में इस्लाम फैला हुआ है उन इलाकों को सबसे ज्यादा उसने टारगेट किया था। इतनी तबाही मचा दी थी कि लोग उसके नाम से भी डरते थे। इसके बाद उसके उत्तराधिकारियों ने बाद में इस्लाम को कबूल किया था और उसी से ये मुगल बने थे। मुगल मूल रूप से कहाँ के थे? उधर मंगोलिया के ही थे। आज भारत में या दुनिया के किसी भी कोने में जो मुस्लिम रहते हैं और जो खान लिखते हैं वो सब के सब मंगोलियन हैं। आपको क्या लग रहा है कि यहाँ चंगेज खान लिखा है तो वो मुस्लिम होगा? नहीं, यही आपके अंदर गलतफहमी है। आप पढ़ो, बहुत सी जानकारी आपको मिलेगी। हम सब पढ़ते नहीं हैं इसलिए हमें जानकारी नहीं है। खान के अलावा जो मिर्जा लिखते हैं वो भी मंगोलियन ही हैं। हालांकि मिर्जा लोगों का जो प्रभाव था वो मंगोलिया से लेकर आज का जो उज्बेकिस्तान है वहां तक था। आप लोगों ने तैमूर का नाम सुना होगा, बहुत ही खतरनाक शासक उसको भी माना जाता है। दिल्ली में आया, उसने बहुत मारकाट मचाई थी। तैमूर किसका वंशज था? इसी चंगेज खान का वंशज था। उसने अपनी आत्मकथा में इस चीज को लिखा हुआ है, उसकी आत्मकथा आप पढ़ सकते हो। उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आपने अगर देखा होगा तो आपको जरूर मालूम होगा। वज्रयान परंपरा के अनुसार तंत्र के ज्ञान की शुरुआत शाक्य मुनि buddha और बोधिसत्व वज्रपाणि के द्वारा की गई थी, ऐसा वज्रयान परंपरा के लोग मानते हैं। लेकिन इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि जो तंत्र की शुरुआत है वो पांचवी शताब्दी में हुई थी, ऐसा इतिहासकार मानते हैं, buddha के समय में नहीं हुई थी। वज्रयान परंपरा के अनुसार तंत्र का अभ्यास इसलिए किया जाता है ताकि जहर को यानी गलत चीजों को ज्ञान के रूप में बदला जा सके, इसलिए किया जाता है। वज्रयान का सबसे अधिक विकास आठवीं शताब्दी में हुआ था, परंतु कुछ इतिहासकार इस बात से पूरी तरह इनकार करते हैं। इतिहासकार तरह-तरह की दलीलें देते हैं, आगे बात करूंगा इसकी। इतिहासकार मानते हैं कि वज्रयान का विकास bharat से ज्यादा विदेश में हुआ था, जिसके प्रमाण आज भी Tibbat, भूटान, मंगोलिया आदि देशों में देखने को मिलते हैं, और ये बात सही है। तंत्र मंत्र जो है वो बहुत ही प्रभावशाली है। आज भी आप गांव में चले जाओ और थोड़ा बहुत तंत्र मंत्र दिखा दो तो गांव के लोग आपकी तरफ बहुत जल्दी आकर्षित होते हैं। आप लोगों ने ऐसे बहुत सारे बाबा देखे होंगे जो अपनी तंत्र विद्या से थोड़ा बहुत बता देते हैं, लोग उनसे बड़े प्रभावित होते हैं, उनको संत, प्रसिद्ध, सिद्ध गुरु मानने लगते हैं और वो बाबा इसी का फायदा उठाते हैं और उनसे मोटी-मोटी रकम लेना शुरू कर देते हैं। आज ऐसे बाबाओं की हमारे देश में कोई कमी नहीं है, लेकिन ये तंत्र विद्या की जो शुरुआत की गई थी वो इसलिए नहीं की गई थी कि ताकि आप लोगों को लूट सको, इसलिए की गई थी ताकि गलत चीजों को आपको अच्छे से समझाया जा सके, आप उनके बारे में जान सको, इसलिए की गई थी। आज हम सब लोग इंटरनेट का प्रयोग करते हैं। इंटरनेट क्यों बनाया गया था? अच्छे कामों के लिए बनाया गया था, लेकिन आज इंटरनेट का प्रयोग सबसे ज्यादा गलत कामों के लिए किया जा रहा है और यही तंत्र के साथ किया गया। लोगों ने तंत्र को अपनी आय का साधन बना लिया, उससे पैसे कमाने शुरू कर दिए। वज्रयान शाखा के कुछ सिद्धांत मंजूश्री मूलकल्प नामक ग्रंथ में देखने को मिलते हैं, जिसकी चर्चा मैंने शुरू में की थी। मंजूश्री मूलकल्प बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है, वहां से आप बहुत कुछ जान सकते हो वज्रयान के बारे में। बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा में पुरुष देव यानी पुरुष देवता और महिला देवी को भी महत्व दिया गया है, यानी वज्रयान में महिलाओं को भी देवी माना गया है। जैसे शाक्य मुनि buddha यानी कि गौतम buddha के साथ तारा देवी को वो जोड़ते हैं। तारा देवी कौन, इनके बारे में मैंने थोड़ी सी चर्चा एक वीडियो में की थी, आप लोगों ने देखा होगा तो आपको जरूर मालूम होगा। हालांकि इन पे भी मैं एक स्पेशल वीडियो बनाने वाला हूं, तब आपको मैं विस्तार से जानकारी इनके बारे में दे दूंगा। बोधिसत्व अवलोकितेश्वर के साथ देवी प्रज्ञा पारमिता को सबसे ज्यादा महत्व दिया गया है। अवलोकितेश्वर के बारे में मैंने स्पेशल एक वीडियो बनाया है, आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो वो वीडियो इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा, तो आप उसको जरूर देखें।
ऐसा माना जाता है कि अवलोकितेश्वर तंत्र विद्या में बहुत माहिर थे, उन्हें तंत्र का स्वामी भी माना जाता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, buddha के साथ तारा को जोड़ते हैं और अवलोकितेश्वर के साथ प्रज्ञा पारमिता को जोड़ते हैं। वज्रयान शाखा से ही 10वीं शताब्दी के आसपास, देखो यहाँ पर 10वीं शताब्दी के आसपास मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि समय निश्चित नहीं है। कुछ इतिहासकार 9वीं शताब्दी भी लिखते हैं, कुछ 11वीं शताब्दी भी लिखते हैं, तो मैंने यहाँ बीच का समय लिखा है। 10वीं शताब्दी के आसपास Chankrayan Sampraday का उदय भी हुआ था, जिसका सर्वोच्च देव कालचक्र नामक एक देवता है, उसको माना जाता है। ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। वज्रयान से बहुत सारी शाखाएं निकली हैं, हमें उनके बारे में इतिहास में पढ़ाया नहीं जाता है। वज्रयान शाखा के कुछ अन्य देवता, नंबर एक यमारी, जिसे यम भी कहा जाता है। यमारी देवता भैंसा की सवारी करता है और अपने हाथ में गदा भी रखता है। आपने यमराज का नाम सुना है? यमराज को देखा होगा आप लोगों ने। आज हमें कैसा दिखाते हैं वो भैंसा की सवारी और एक हाथ में गदा। तो वज्रयान में उसका नाम है यमारी, इसको आपको ध्यान रखना है। नंबर दो जम्भाला। जम्भाला की पत्नी का नाम मिलता है वसुंधरा और वज्रयान में जम्भाला को माना जाता है धन दौलत का देवता। नंबर तीन पे जो नाम आता है वो हेरुका का नाम आता है। हेरुका के हाथ में एक तरफ चक्र मिलेगा और पैरों में एक तरफ शव यानी मृत व्यक्ति को दिखाया जाता है। और वज्रयान शाखा में इसको रुद्रदेव कहा जाता है, यानी बहुत गुस्से वाला देवता हेरुका को माना जाता है। वज्रयान में बहुत सारे देवी देवता हैं, हालांकि मैं सबका जिक्र यहाँ पर नहीं कर रहा हूं, जो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हैं उनका मैं यहाँ पे जिक्र कर रहा हूं। जब मैं आपको मंजूश्री मूलकल्प पढ़ाऊंगा और ग्रंथों के बारे में पढ़ाऊंगा तब धीरे-धीरे मैं सबकी एक-एक करके चर्चा करूंगा। यहाँ तो सिर्फ एक बेसिक परिचय है। अब वज्रयान शाखा की कुछ प्रमुख देवियां हैं, उनके बारे में जान लो आप। नंबर एक तारा, तारा देवी बहुत ही प्रसिद्ध मानी जाती हैं। नंबर दो प्रज्ञा पारमिता, नंबर तीन अपराजिता, नंबर चार सरस्वती, नंबर पांच डाकिनी और नंबर छह वज्र योगिनी। प्रसिद्ध देवियां हैं ये वज्रयान की। यहाँ पे एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जो तारा और डाकिनी, इनका अगर आप जो रूप देखोगे तो एक जैसा ही है और इनकी कहानी भी एक जैसी ही है। सोच रहा हूं बहुत जल्द इन पे एक वीडियो बनाऊं और इनके बारे में विस्तार से आपको जानकारी दूं। तो ये वज्रयान की कुछ प्रमुख देवियां हैं। प्रमुख बोल रहा हूं ना, और भी हैं, मैंने उनको यहां पे शामिल नहीं किया हुआ है। अब यहाँ पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं nath sampraday का वज्रयान से क्या संबंध है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। आप लोग भी ये बात जानना चाहते हैं क्योंकि आजकल हमारे यहाँ nath sampraday को जिस तरह से प्रस्तुत किया जाता है वो सच नहीं है, उसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। आओ बात करते हैं।
मध्यकाल के दौरान भारत में रहने वाले जो वज्रयानी थे वो महासिद्ध के नाम से जाने गए, जिनकी संख्या चौरासी बताई गई है। आपने चौरासी महासिद्धों के बारे में जरूर सुना होगा। ये चौरासी महासिद्धों का जो सिलसिला है कहाँ से शुरू होता है वो भी आपको पता चल जाएगा यहाँ से। चौरासी महासिद्धों में एक जो नाम आता है वो मच्छंद या Machhandarnath का आता है, जिनको हिंदू ग्रंथों में मत्स्येंद्रनाथ लिखा हुआ है। हालांकि उनका मूल जो नाम था वो Machhandarnath था, यहाँ पे मैंने मच्छंदनाथ लिखा हुआ है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। जिनका तिब्बती ग्रंथों में नाम मिलता है मिनपा। यहाँ पर मैं एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूँ आपको। तिब्बती मुझे पढ़ना नहीं आता है, लेकिन भारत के इतिहास को जानने के लिए मैं थोड़ी-थोड़ी तिब्बती सीखने का प्रयास कर रहा हूँ। मेरे साथ और भी लोग हैं जो इस काम में लगे हुए हैं। तो जब मैंने चौरासी महासिद्धों के बारे में पढ़ा तब वहां पे मिनपा मुझे नाम मिला, इनके बारे में भी पढ़ा, तब पता चला कि ये तो Machhandarnath हैं। अब जो मिनपा नाम है वो तिब्बती भाषा में है, और जो Machhandarnath जो नाम मिलता है वो उनका मूल नाम है, पाली प्राकृत का नाम है, और मत्स्येंद्र नाथ जो नाम मिलता है ये संस्कृत का नाम है। यहाँ फर्क है भाषाओं का, इसको आपको समझना है ध्यान से। और मच्छंदनाथ जो थे वो माचा मुनि के नाम से प्रसिद्ध थे। माचा मुनि, अब मुनि किसको कहा जाता है? मुनि जो शब्द है वो समण परंपरा का है, जैनों को कहा जाता है और buddha के अनुयायियों को कहा जाता है। buddha का एक नाम शाक्य मुनि भी है। मुनि यानी कि वो साधु जो बहुत कम बोलते हैं उनको कहा जाता है। तो मच्छंदनाथ को माचा मुनि भी कहा जाता था और इन्हें ही बोधिसत्व अवलोकितेश्वर अर्थात शिव का अवतार माना जाता है। अब आपको कहानी समझ में आई। यहाँ पर जो मैंने नाम लिखा हुआ है बोधिसत्व अवलोकितेश्वर, इसको हटा देते हैं, केवल शिव का अवतार लिख देते हैं। यहां से लोगों के अंदर कंफ्यूजन चालू हो जाता है। और Machhandarnath को nath sampraday का संस्थापक भी माना जाता है, लेकिन नाथ परंपरा के अनुसार ऐसा माना जाता है कि नाथ परंपरा की जो शुरुआत है वो Machhandarnath से पहले ही हो गई थी। लेकिन इतिहासकार ऐसा नहीं मानते। इतिहासकार मानते हैं कि इसकी शुरुआत Machhandarnath से हुई थी और कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि इसकी शुरुआत Guru Gorakhnath से हुई थी। इसको भी आपको ध्यान रखना है। Machhandarnath हठयोग और तांत्रिक क्रियाओं के लिए जाने जाते थे। Machhandarnath के चेला गोरखनाथ थे, जिन्हें nath sampraday को आगे बढ़ाने वाला सबसे प्रसिद्ध गुरु माना जाता है। Machhandarnath हों चाहे Guru Gorakhnath हों, अभी मैं Guru Gorakhnath की भी बात करूंगा, मूल रूप से इनका संबंध बौद्ध धर्म से ही था। अब ये हिंदू कैसे बन गए, आगे इसकी बात करूंगा मैं। मुगल काल में गोरखनाथ के शिष्य स्वयं को शैव संप्रदाय से जोड़ने लगे थे, ये बात आपको समझनी है। और इस तरह से गोरखनाथ के शिष्य आज के हिंदू धर्म में शामिल हुए। वैसे हिंदू नाम का कोई धर्म नहीं है, लेकिन आमतौर पे यही शब्द प्रयोग किया जाता है। आज के समय में गोरखनाथ की परंपरा को मानने वाले शिष्य स्वयं को कट्टर हिंदू कहलाना पसंद करते हैं, जिसमें एक नाम आता है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का। योगी आदित्यनाथ इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमारी जो परंपरा है, यानी कि योगी आदित्यनाथ की जो परंपरा है वो गैर ब्राह्मण परंपरा है और इनके जितने भी गुरु रहे हैं सबने ब्राह्मणों को गालियां दी हैं। पूरा इतिहास भरा पड़ा है इनका, पढ़ लो। हम लोग पढ़ते ही तो नहीं है, यही तो समस्या है हमारी। वो सब जानते हैं ये बात। इनकी परंपरा में यानी nath sampraday में कोई भी ब्राह्मण गुरु नहीं है, इस बात को आप पता कर लेना। गैर ब्राह्मण परंपरा इसको कहा जाता है। और Machhandarnath को कुछ लोगों ने ब्राह्मण कहना शुरू किया है आजकल, ये बिल्कुल गलत है। ये पूरी शुरुआत से लेकर अब तक की पूरी परंपरा में सब के सब गैर ब्राह्मण ही गुरु हुए हैं। हालांकि इसके बारे में जब मैं nath sampraday के बारे में वीडियो बनाऊंगा तब आपको विस्तार से इसकी जानकारी दूंगा। अभी तो एक बेसिक परिचय मैं आपको बता रहा हूं कि शुरुआत कैसे हो रही है, वो जानकारी मैं दे रहा हूं। और इनके बारे में लोग तरह-तरह की बातें करते हैं, आपको वो बातें नहीं सुननी है। अब मैं आपको दिखाता हूं गोरखनाथ की असली मूर्ति कि आज हमें गोरखनाथ की जो मूर्ति दिखाई जाती है वो बिल्कुल फर्जी है, उसका कोई संबंध ही नहीं है गोरखनाथ से। यही मूर्ति दिखाई जाती है, ये बिल्कुल बनावटी है। कहते हैं कि गोरखनाथ का ये व्यापारीकरण है और कुछ भी नहीं है। अब उनकी है असली वाली ये जो आपको दिखाई दे रही है, ये buddha की तरह बैठे हुए हैं। ये देखो, उनके बाल भी देखो यहाँ पे ध्यान से दिखाई दे रहे हैं। अब कुछ लोग यहाँ पे इनको जैन मुनि ना समझ लेना, क्योंकि हमारे यहाँ पे कुछ लोग क्या है कि आजकल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से ज्यादा ज्ञान प्राप्त करते हैं, तो उनके अंदर वो अधूरा ज्ञान आ जाता है। ये गुरु गोरखनाथ ही हैं और यही उनकी जो वास्तविक मूर्ति है, आपको ये ध्यान रखना है। और इस मूर्ति में जमीन आसमान का फर्क है, आप देख सकते हो। इसीलिए मैं कहता हूं कि आप जिनके बारे में जो पढ़ रहे हो इतिहास, आपको उनके असली नाम तक पता नहीं है। आप इतिहास की बात करते हो यार, जब आपको उनके असली नाम तक पता नहीं है फिर आप क्या बात करोगे इतिहास पे। मैं वैदिक धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म पर रिसर्च कर रहा हूं, जिसमें अभी बौद्ध धर्म पर मेरी रिसर्च जारी है। शुरुआत में मैं सोच रहा था कि दस बीस ग्रंथ पढ़ के मैं बौद्ध धर्म के बारे में पता कर लूंगा, लेकिन जैसे जैसे पता कर रहा हूं वैसे वैसे मुझे पता चल रहा है कि इसमें तो मुझे बरसों लग जाएंगे। इसके बाद मैं जैन धर्म पर बात करूंगा। जैसे ही बौद्ध धर्म की रिसर्च मेरी खत्म होती है फिर जैन धर्म की बारी आएगी। वैदिक धर्म कहें, हिंदू धर्म कहें या सनातन धर्म कहें, उस पर मैं पहले ही कर चुका हूं। हालांकि उस पर मैं वीडियो इसलिए नहीं बना रहा हूं कि मैं जानता हूं थोड़े ही समय में बवाल शुरू हो जाएगा, इसलिए नहीं बना रहा हूं, लेकिन भविष्य में बात करूंगा, सब पे बात करूंगा मैं। तो आपको यहां से ये पता चल गया कि गुरु गोरखनाथ जो थे उनकी असली जो मूर्ति है वो किस तरह की है और आजकल जो हमारे सामने मूर्ति दिखाई जाती है वो किस तरह की है। आप लोगों ने बुद्धिस्ट साधुओं को तो देखा होगा, उनके कैसे कपड़े हैं, गुरु गोरखनाथ वैसे ही कपड़े पहनते थे। यहाँ पर ये गुरु गोरखनाथ के बारे में थोड़ी सी जानकारी थी, मैंने आपको दी। nath sampraday पे जब मेरा स्पेशल वीडियो आएगा उसमें मैं विस्तार से बात करूंगा।
बौद्धों के चौरासी सिद्धों की संपूर्ण जानकारी तिब्बती ग्रंथों में मिलती है और वहीं से मैंने ये चौरासी सिद्धों के बारे में पढ़ा था, जिनमें एक नाम था Machhandarnath का। आपको ध्यान रखना है। और चौरासी सिद्धों के बारे में जो जानकारी है वो आज के हिंदू धर्म में भी मिलती है, लेकिन थोड़े से नाम अलग हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसकी थोड़ी सी जो जानकारी दी है वो केदारनाथ पांडे उर्फ राहुल सांकृत्यायन, ये एक बौद्ध धर्म के साधु थे। बौद्ध धर्म पे इन्होंने बहुत रिसर्च की और आजकल बौद्ध धर्म के जितने हिंदी के आपको ग्रंथ मिलते हैं, अधिकतर वो ग्रंथ इन्होंने ही लिखे हैं या कहें अनुवाद किए हैं केदारनाथ पांडे ने। वज्रयान में महासिद्ध उस सन्यासी को कहा जाता है जिसने बहुत अच्छे से योग और तांत्रिक क्रियाओं का ज्ञान प्राप्त किया हो, उसको महासिद्ध कहा जाता है। बाद में वज्रयान से कई और छोटे-छोटे संप्रदाय बने जो मांस, शराब और संभोग को मुक्ति का मार्ग मानते थे। यानी बाद में वज्रयान का जो रूप है वो और बिगड़ता गया। वज्रयान शाखा की बहुत सी चीजें हिंदुओं के शाक्त संप्रदाय से बिल्कुल मिलती जुलती हैं। शाक्त संप्रदाय के बारे में भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन यहाँ पे मैं नाम बता रहा हूं। तो यहाँ पर मैंने वज्रयान के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दी, ज्यादा जानकारी नहीं, थोड़ी सी जानकारी दी है। अब इसकी और जानकारी मैं धीरे-धीरे इसके ग्रंथों का रिव्यू करूंगा तब आपको दूंगा, लेकिन इसका जो मूल आधार है वो आपको यहां से समझ में आ गया होगा कैसे बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा से छोटे-छोटे और संप्रदाय बने। और भारत में वो आज भी मौजूद हैं संप्रदाय, लेकिन आज वो खुद को हिंदू कहलाना पसंद करते हैं। और ये सब कब हुआ? ये सब हुआ मुगल काल में। तो अगर आपका कोई प्रश्न है वज्रयान से संबंधित तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।